आज की वीडियो में हम जानने वाले हैं कि Glowroad में अगर आपके वॉलेट में पैसे हैं तो क्या उसे हम bank में transfer कर सकते हैं? अगर कर सकते हैं तो कैसे कर सकते हैं, अगर नहीं कर सकते हैं तो वो भी हम आपको क्लियर आउट कर देंगे। तो इस वीडियो में बने रहें। तो चलिए चलते हैं Glowroad एप्लीकेशन पे एंड जानते हैं कि Glowroad में जो वॉलेट में हमारे पास पैसे हैं उसे bank transfer कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं। तो जैसे कि आप देख पा रहे हो कि मेरे पास Glowroad एप्लीकेशन है एंड अगर आपके पास Glowroad एप्लीकेशन नहीं है तो आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने के लिए आप प्ले स्टोर में भी जाके डाउनलोड कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक प्रोवाइड कर दी जाएगी। जैसे आप उस पर क्लिक करोगे आप डायरेक्ट प्ले स्टोर पर रिडायरेक्ट हो जाओगे एंड वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो। Glowroad से आप पैसे कमा सकते हो। अगर आपको अब तक नहीं पता है कैसे, तो आपको जो है डिस्क्रिप्शन में वीडियो की लिंक प्रोवाइड कर दी जाएगी, आप वहाँ से जाके चेकआउट कर सकते हो। मैंने एक पूरा डेडिकेटेड वीडियो जो है Glowroad एप्लीकेशन पे बना रखा है, तो उसको डेफिनेटली एक बार चेकआउट कर लेना। अभी हम Glowroad एप्लीकेशन ओपन करते हैं एंड आज हम जानने वाले हैं कि Glowroad पे जो भी मेरे वॉलेट में है या आपके वॉलेट में है उसे हम bank में डायरेक्ट transfer कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लग रही हो तो लाइक कर दीजिए एंड अगर आपने अब तक हमारे चैनल जॉब informer को सब्सक्राइब नहीं किया तो डेफिनेटली सब्सक्राइब कर देना। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट, अगर आपने हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया तो उसको भी ज्वाइन कर लेना, क्योंकि उसमें लेटेस्ट अपडेट आते रहते हैं, बहुत सारे ऑफर्स भी हम वहाँ पे अपडेट करते रहते हैं जिन्हें आप तभी ग्रैब कर पाएंगे जब आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करेंगे। तो देखिए अभी हम आपको दिखाते हैं कि ये हमारा जो है account रहने वाला है एंड ऐसा आपका Glowroad का डैशबोर्ड रहने वाला है। आप रीसेलिंग के पर्पज़ के लिए जो है Glowroad यूज़ कर सकते हैं, प्लस अगर आपको खुद के लिए भी shopping करनी है उसके लिए भी आप Glowroad एप्लीकेशन को यूज़ कर सकते हैं। अभी हम माई account पे चलते हैं। जैसे हम माई account पे गए आप देख सकते हैं मेरा वॉलेट। अभी हम इसको थोड़ा और आपको जूम करके दिखाते हैं तो आप देख पा रहे हो कि मेरे वॉलेट में जो है वो six thousand three hundred ninety eight rupees है एंड इसको वॉल एंड इस अमाउंट को क्या हम bank में transfer कर सकते हैं? तो आपको हम क्लियर कर दें कि इस अमाउंट को जो है हम bank में transfer नहीं कर सकते हैं। अगर कोई आपको ये कह रहा है कि हाँ आप जो है Glowroad wallet को डायरेक्ट bank में transfer कर सकते हो, तो आपको वो गलत इन्फॉर्मेशन दी जा रही है। उसका प्रूफ हम आपको दे देते हैं। देखिए क्या है, यहाँ पे आपको FAQ का ऑप्शन मिलेगा, FAQ पे जाना है। जैसे आप FAQ पे जाओगे तो आप यहाँ पे देख सकते हो क्या लिखा हुआ है, can I can I transfer my Glowroad wallet balance to my bank account. इनका एक क्वेश्चन है जो हर एक एप्लीकेशन का अपना FAQ होता है। जब आप इस पर टैप करोगे तो क्लियर कट मेंशन है Glowroad वालों की तरफ से कि no, Glowroad wallet balance can not be transfer to your bank account. जो Glowroad में वॉलेट में आपके पास पैसे हैं उसको आप bank account में transfer नहीं कर सकते हैं। तो अब क्वेश्चन है कि हम जो Glowroad में हमारे पास वॉलेट में पैसे हैं इसको यूज़ कहाँ कर सकते हैं? तो इसको सिर्फ और सिर्फ आप shopping में यूज़ कर सकते हैं। अगर आप shopping करते हैं तो उसमें आपके ये पैसे डिडक्ट हो जाएंगे। अब एक चीज़ और हम आपको बता देना चाहते हैं, तो आप अगर ये सोच रहे होंगे कि मेरे पास छः हज़ार तीन सौ अंठानवे रुपये है तो मैं तो बहुत ज़्यादा shopping कर सकती हूँ, तो इस चीज़ को हम क्लियर करते हैं कि नहीं, ये ऐसा नहीं होता है कि अगर आप कोई एक प्रोडक्ट 500 का ले रहे हो तो 500 का 500 डायरेक्ट आपके जो है इस वॉलेट से डिडक्ट होंगे, ऐसा नहीं है।
इसका सिर्फ और सिर्फ फाइव परसेंट जो है आपका यूज़ होगा, एक्स्ट्रा जितने भी मनी होंगे वो आपको खुद से पे करना होगा। अभी हम आपको एक डेमो करके दिखाते हैं। देखिए टॉपिक पे चलते हैं एंड जैसे हम इसको ब्राउज करें, जैसे सपोज मेंस फैशन पे चलते हैं, मेंस फैशन पे हम गए एंड अभी हम कोई एक चीज़ ले लेते हैं एंड देखिए हमने कोई एक चीज़ सेलेक्ट कर लिया, सपोज हमने ये सेलेक्ट कर लिया है एंड ये वाले ले लिया है। अब आप देख सकते हैं कि इसकी ये अभी आउट ऑफ स्टॉक है तो ये ले नहीं सकते हैं, तो चलिए छोड़िए इसको छोड़ते हैं। दूसरा वाला देखते हैं, इसके एस साइज़ को ले लेते हैं एंड देखिए बाय नाउ पे चलते हैं। जैसे हम बाय नाउ पे जाएंगे आप देख पा रहे हो कि यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे कि आप गूगल पे से दे सकते हो, फ़ोन पे से दे सकते हो, पेटीएम से दे सकते हो, या फिर कोई आप कार्ड से करना चाहो, डेबिट कार्ड से, क्रेडिट कार्ड से, आप वो भी कर सकते हो। साथ ही साथ आप कैश ऑन डिलीवरी भी कर सकते हो। अब आप देख सकते हो कि इसकी प्राइस जो है वो 187 है एंड देखिए क्या लिखा हुआ है कि ऑफर अवेलेबल, बहुत सारे ऑफर्स चलते रहते हैं, प्रोडक्ट अमाउंट देख सकते हैं, तो सारी समरी यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी। अब हम बात करते हैं कि इसमें वॉलेट वाला जो है अमाउंट वो कितना डिडक्ट होगा। तो आपके वॉलेट का 5% आपके हर एक ऑनलाइन ट्रांजैक्शन में डिडक्ट हो जाएंगे। इसका सिंपल सा मतलब है कि अगर मैंने ये टी शर्ट बाई किया लेकिन इसको कैश ऑन डिलीवरी में बाई नहीं करना है, प्री पेमेंट में या ऑनलाइन पेमेंट में बाई करना है, तब तो मेरा 5% जो है वो डिडक्ट होगा। अदरवाइज अगर मैं कैश ऑन डिलीवरी सेलेक्ट कर लेती हूँ तो आप देख सकते हैं क्लियर मेंशन है कि you will be losing nine by doing cash on delivery, pay online and take wallet and discount benefits. मतलब अगर मैंने इसको कैश ऑन डिलीवरी कर लिया तो मेरे वॉलेट में से एक रुपये भी डिडक्ट नहीं होगा। तो ये नहीं है कि अगर आपके वॉलेट में बहुत ज़्यादा अमाउंट है तो आप बहुत वाइड जो है तो आप बहुत ज़्यादा shopping कर पाएंगे, उसका सिर्फ और सिर्फ पाँच परसेंट ही डिडक्ट होता है। मतलब इसका जितना भी प्राइस है इस टी शर्ट का, उसका पाँच परसेंट जो है आपके वॉलेट में से डिडक्ट होगा एंड रिमेनिंग अमाउंट आपको पे करना पड़ेगा। तो वॉलेट का आप ऐसे यूज़ कर सकते हैं किसी भी सामान को ऑर्डर करने में। मेक श्योर कि वो ऑर्डर जो है आप कैश ऑन डिलीवरी पे ना कर रहे हो, क्योंकि कैश ऑन डिलीवरी पे करोगे तो फिर वॉलेट का जो है यूज़ नहीं होगा। तो ये तो मैंने आपको क्लियर कर दिया है कि Glowroad wallet वाला जो मनी है उसको डायरेक्ट आप bank में ट्रांसफर नहीं कर सकते हैं। स्टिल Glowroad से कोई डाउट हो या कोई आपको किसी स्पेसिफिक टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो आप डेफिनेटली कमेंट कर देना, हम रिप्लाई दे देंगे। इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी तो बहुत सारा लाइक कीजिए एंड अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिए, क्योंकि अगर उनको भी गलत इन्फॉर्मेशन मिली है कि हम इसको डायरेक्ट bank में ट्रांसफर कर दें तो वो भी एक बार सही जानकारी ले लें। मिलता है अगले वीडियो में कुछ और नए कॉन्सेप्ट के साथ।